देखिए, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है डिजाइन नोटेशन एंड स्पेसिफिकेशन। पहली बात, आप ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं और इसके पीछे रीजन क्या है। देखो, हमेशा पूरी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे अगर हम लोग बात करें या डिस्कस करें तो इसके कुछ स्टेप्स हैं। पूरी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इसी चीज पे डेवलप हुई हुई है। सबसे पहला काम, जब हम सॉफ्टवेयर बनाना शुरू करते हैं तो ऐसा नहीं होता कि जैसे हम लोग नॉर्मल लाइफ में करते हैं, यार ठीक है यार सॉफ्टवेयर बनाना है, हम लोग फटाफट कोडिंग करना शुरू कर देते हैं। वो आपकी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट नहीं कहलाती। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट सही मायने में, जैसा कि मैं आपको कई बारीक चीज़ें बताता हूं कि आप किसी बड़ी कंपनी में लगते हैं तो वहाँ मॉड्यूल होते हैं, अलग-अलग मॉड्यूल पे अलग-अलग काम किए जाते हैं। ये चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। और अगर हम लोग बात करते हैं तो यानी कि क्या हुआ, मैंने आपको बताया कि मॉड्यूल है, कई छोटे-छोटे मॉड्यूल है, कोडिंग वो मॉड्यूल के रूप में आपको किसी कंपनी के अंदर मिलती है। तो फिर मैंने आपको बताया कि वो जैसे वो मॉड्यूल बनाए जाते हैं उसके पीछे कैसे कोहेशन काम करता है, कैसे कपलिंग होती है, कपलिंग कम करनी पड़ती है। तो ये मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। अब अगर हम लोग आगे बात करें तो मैंने आपको बताया, अब मैं और उस सॉफ्टवेयर से संबंधित आपको बातें बता रहा हूँ कि कैसे आप लोग सबसे पहले किसी भी सॉफ्टवेयर को बनाते हैं। तो सीधे सॉफ्टवेयर का मतलब हमारे जहन में ये होता है कि कोडिंग नहीं, सॉफ्टवेयर का मतलब सीधे कोडिंग नहीं होती। जब आप किसी कंपनी में लगते हैं तो उनके अलग-अलग जो है स्टेप्स होते हैं, उनके अलग-अलग तरीके होते हैं। सबसे पहले आप एनालिसिस करते हैं, जिसको हम बोलते हैं सिस्टम एनालिस्ट, मतलब जो ये देखता है कि हमारे सॉफ्टवेयर की क्या आवश्यकताएं हैं। जैसा कि मैंने कोकोमा मॉडल में आपको समझाया था, कॉस्ट एस्टिमेशन निकाला जाता है, एनालिसिस किया जाता है। और अब जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है डिजाइन नोटेशन एंड स्पेसिफिकेशन। मतलब कोडिंग से पहले भी एक स्टेप्स है। आप लोग कभी भी कोई प्रोग्रामिंग सीखते हैं तो आप क्या करते हैं, सीधे कोडिंग करना शुरू नहीं करते, आप पहले उससे पहले कंसेप्ट को समझते हैं कि उस प्रोग्राम को कैसे बनाया जाता है। तो हम लोग डिजाइन नोटेशन और स्पेसिफिकेशन में यही चीज समझेंगे कि अगर मैं किसी प्रोग्रामिंग को करता हूं तो उससे पहले किन चीजों की जरूरत पड़ती है। एक बेसिक सी बात समझे, आपने flow chart, pseudo code, decision table, ठीक है, ये सब चीजें कोडिंग को डेवलप करने से पहले सोची जाती है। इसी तरह से टेबल अगर आपको बनानी है, डेटाबेस आपको डेवलप करना है, तो उससे पहले हमने DFD diagram, data flow diagram हो गया, ईआर डायग्राम हो गया, एंटिटी रिलेशनशिप डायग्राम हो गया, इन कंसेप्ट को समझते हैं। इस कंसेप्ट को हम लोग हमारे प्रोजेक्ट में भी शामिल करते हैं और फिर हम लोग उसको यूज करते हैं आगे। तो सबसे पहली जो चीज है वो डेटा फ्लो डायग्राम। क्या होता है data flow diagram? Data flow diagram का मतलब होता है कि जब आप किसी इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, उसके फ्लो को रिप्रेजेंट करते हैं, तब वो होता है डेटा फ्लो। मतलब एक बेसिक से आप ये समझे कि इनपुट कहाँ से हम लोग लेंगे, डेटा को कहाँ स्टोर किया जाएगा, यही सेम चीज़ें हम लोग डेटा फ्लो डायग्राम में शामिल करते हैं। इसी तरह से एक तरह से फ्लो चार्ट की तरह जैसे हम लोग उसके अंदर डायग्राम बना बना के चीज को समझाते हैं, ये, ये होगा, इसके बाद इस तरह से होता है। तो इसके भी दो पार्ट आपके होते हैं, एक होता है लॉजिकल, लॉजिकल डीएफडी और एक होता है आपका फिजिकल डीएफडी। आखिर दोनों में डिफरेंस क्या होता है? लॉजिकल डीएफडी मतलब आप डेटा के फ्लो के बारे में बताते हैं और उसके इंप्लीमेंटेशन के बारे में नहीं बताते। एक तरह से एक कंसेप्ट है, डेटा किसके बाद में किसके पास जाएगा, लेकिन आप ये नहीं बता रहे कि उसको कैसे प्रोसेस किया जाएगा, कहाँ उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। मतलब इंप्लीमेंटेशन हमेशा यहाँ बताया जाता है। ये तो हुआ डेटा फ्लो डायग्राम के टाइप्स। अब मैं बात करता हूं कंपोनेंट की। तो मैंने कहा डीएफडी के कुछ कंपोनेंट होते हैं। जैसे आपने कभी, अ, फ्लो चार्ट को कभी देखा हो तो शुरू में इस तरह से स्टार्ट का एक ये डायग्राम होता है, ये इस तरह से हमारा इसका, अ, इनपुट आउटपुट का डायग्राम होता है। ये इस तरह से मैं आपको पहले उसके कंपोनेंट बता रहा हूं ताकि आप डायग्राम बनाने को समझ सकें कि कैसे बनते हैं। सबसे पहला एक बॉक्स अगर आप लोग बनाते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं एंटिटी। अब ये मत सोचना कि एंटिटी क्या होती है। एंटिटी मतलब क्लास, मतलब group of attribute and variable. Attribute बोल दो या वेरिएबल बोल दो, एक ही बात है। मतलब एंटिटी मतलब जैसे स्टूडेंट एक एंटिटी है, उसके नेम, एज, क्लास उसके एट्रीब्यूट है, तो ये हो गया एक डायग्राम एंटिटी। दूसरी चीज, इस डायग्राम को हम लोग बोलते हैं प्रोसेस, कि उसकी प्रोसेसिंग कैसे हो रही है। फिर अगर मान लो मैं कहता हूं कि भाई मेरा डेटा हार्ड डिस्क में स्टोर हो रहा है, COMPUTER में स्टोर हो रहा है, तो ये जो जगह है, ये जगह मेरी कहलाती है डेटा स्टोर के लिए। इसके अलावा हमें डेटा के फ्लो को समझाना पड़ता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेटा फ्लो। डेटा का फ्लो किस डायरेक्शन में होता है, ये सब चीजें इसके अंदर क्या होती है, शामिल होती है। अब इसका मतलब चार चीजें होगी। अब अगर हम लोग बात करते हैं तो आपने क्या देखा, आपने देखा कि सर डीएफडी कितने प्रकार की होती है, एक लॉजिकल होती है, फिजिकल होती है। फिर आपने क्या देखा, आपने कहा डीएफडी के कंपोनेंट क्या होते हैं, मतलब अगर मैं उस डायग्राम को बनाऊं तो मुझे पता तो हो ना कि उसके कंपोनेंट क्या है, तो ये चीज होगी। तो टाइप हो गया, कंपोनेंट हो गया, और तीसरी चीज होता है उसका लेवल। मतलब डीएफडी के कुछ लेवल होते हैं। लेवल का क्या मीनिंग है, लेवल का आप ये समझो कि लेवल जीरो, लेवल वन, लेवल टू, मतलब जितना ज्यादा विस्तार से उसके अंदर डीपली जाके एक एक चीज को, एक एक चीज को समझाओगे, एक एक एंटिटी के बारे में बताओगे, उतना ही लेवल आगे बढ़ता जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, मैं कहता हूं कि लेवल जीरो है, तो इसका मतलब आप सिंपल दो ही बातें करेंगे। जैसे मान लो मैं कहता हूं कि एक शॉपिंग सिस्टम है।
तो एक शॉपिंग सिस्टम है और वो किसके साथ काम कर रहा है, वो मैं कहता हूँ भाई कस्टमर उसमें ऑर्डर देता है और कस्टमर जो है उसका क्या करते हैं, वहाँ से हमारी क्या हो जाती है, डिलीवरी हो जाती है। मतलब आपने एक सरल भाषा में उस चीज को समझा दिया। ये शॉपिंग सिस्टम ये मैंने लिख दिया, कस्टमर, ये हो गया लेवल जीरो। और अगर आगे हम लोग इसके आगे बात करें तो अगला जो लेवल होएगा वो वन होएगा, उसमें हम थोड़ा सा अकाउंट को, प्रोसेसिंग को, स्टोरेज को शामिल करेंगे। तो एक बार इसको मिटा के फिर आगे शामिल करते हैं। यानी कि लेवल जीरो में आपने केवल कुछ एंटिटी के बारे में बताया है, उसी चीज को आप ढंग से बता सकते हैं कि एक पार्ट अकाउंट्स का भी हो सकता है, जहां पर फाइनेंशियल लेन देन होगा, फाइनेंशियल वेरिफिकेशन होगा। जब भी आप कोई ऑनलाइन जो भी मतलब डिलीवरी मंगवाते हैं, ऑर्डर जो भी आपका होगा उसकी प्रोसेसिंग होगी, प्रोसेसिंग बॉक्स बनेगा। तो मैंने क्या बनाया, ऑर्डर प्रोसेसिंग बॉक्स बनाया। बॉक्स लिखने की जरूरत नहीं है, ऑर्डर प्रोसेसिंग होगा और इसका रिजल्ट जो है वो स्टोर होगा, स्टोर्स रूम होगा जहां पे हमारा स्टोर से सामान आएगा। और इसी तरह से हमारा जो भी कस्टमर होगा उसका हम लोग डेटा हार्डवेयर के रूप में स्टोर करेंगे, तो कस्टमर का डेटा हमारे पास होगा। और ये ऑर्डर की जो प्रोसेसिंग होगी ये हमें कौन भेजेगा, सेल्स डिपार्टमेंट। तो ये हमारा हो गया सेल्स, और इसी को ही हम लोग कहाँ से हमें मिलेगा, कस्टमर से मिलेगा। तो ये थोड़ा सा हमने इसको विस्तार से बता दिया। तो ये लेवल क्या हो गया, एक तरह से वन हो गया। और इसको हम और अच्छा डिस्क्राइब कर दें तो लेवल टू हो जाएगा। तो इसको हम लोग थोड़ा और इसके पार्ट्स और कुछ बताना चाहे तो वो भी हम इसमें शामिल कर सकते हैं।